सिविलाइन थाना छेतर कार्ट रोड पर बीते दिन सड़क हास्से में महिलाओ और बच्ची की मौत के बाद से पुलिस और पेशाश्टिक अधिकारी पूरी तरह से अलट मौट पर नजर आ रहे हैं सड़क किनारे अतिकर्मन को लेकर नगर निगम द्वारा समय समय पर अभ्यान चलाया जाता रहा है मगर कल के हास्से के बाद से नगर निगम पेशाशन भी पूरी धना से अलट मौट पर नजर आ रहा है इसी किते हैं शुकुर्भार को कार्ट रोड पर नगर निगम का बुलडोजर जम कर गर जा अपर नगर आयूप अनिल कुमार सिंग के नेतेत में नगा निगम की टीम द्वारा कार्ट रोड के दोनों साइट इस्थाई और आस फ़ाई अतिकर्मन का द्वस्त किया गया या ऐसी समस्या है जिस पर निरंतर अंकुष लगाने की आविशक्ता है उसी कड़ी में आज पेली पोटी चराय से पीएसी तरह होते हुए कार्ट रोट पर अतिकर्मण हटाने का अभियान चलाया जा रहा है सड़क के दोनों साइट जितने भी इस्थाई और आइस्थाई अतिकर्मण कर रखे हैं उनको हटाया जा रहा हैं उनके समान की जप्तिकरण की जा रही है पेनल्टी लगाए जा रही है और ध्वस्तिकरण की कारेवाही की जा रही है इससे पहले कल चेताबनी भी दी गई थी कर रहे हैं पब्लिक से अपीर है कि अपने समान को अंदर रखें चड़क या पट्रे पर घेर करना रखें जिसने लोगों को आसुविधा ना हो यह अभियान जल समानने के सुविधा के लिए यातायात की विवस्तों को सुगम बनाने के करम में चलाया जा रहा है अब है कि अध्याइब की समस्या ऐसी समस्या है इसको नंकुस लगाने के आउशकता होती है उसी कड़ी में आज हमने बीडी बूटी चोराय से और पीएसी तराया होते हुए कांट रूट रगाने का हमारा अभ्यान है इसमें सुलक के दोनों जितने भी इस्थाई और अंस्थाई अच्पल कर रखे उनको उटाया जाएगा उनके सामान की जब्तिकर की जाएगी पैनल्टी लगाई जाएगी और दोस्तिकर की करने की हैं कि उनको कि हमने कल सजीत भी क्याता कि इस तरह को ना करे जिसंते जन्सामाने को चलने में असुगदा हो तुर पुर्भागेपूर है कि इस प्रवगटना में बहुत दुक्सान हुआ है जानवान का तो हम उसको रोगने के लिए जितना हम कर पा रहे हैं और प्रेक्टिविदी उसको कर पा रहे हैं हमारा पप्लिक से भी अपील है कि अपने सामान को अंदर रखें भार को चलक या पट्र